नमस्कार बागवान साथियों, हमारे YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सेब के पौधे के डॉर्मेंट स्टेज में जाने से पहले बगीचे में होने वाले कार्यों की। सेब तुड़ान के बाद जैसे ही पोस्ट हार्वेस्ट न्यूट्रिशन देकर बागवान समाप्त होते हैं, उसके बाद सभी रिलैक्स हो जाते हैं और इंतज़ार करते हैं पौधे की डॉर्मेंट अवस्था में जाने का कि कब पौधा सुप्त अवस्था में जाएगा और बागवान साथी pruning आदि का काम शुरू करेंगे। लेकिन बागवान साथियों, जब सेब का पौधा डोरमेंसी में जा रहा होता है उस समय कुछ महत्वपूर्ण कार्य बागवान साथी कर सकते हैं। जब पौधे के पत्ते झड़ रहे होते हैं और पतझड़ अपने अंतिम पड़ाव पर होता है, उस समय सेब बागवान पौधों पर यूरिया का छिड़काव कर सकते हैं। ऐसा करने से पौधों की पत्तियां नाइट्रोजन को अवशोषित कर लेती है और पतझड़ होने से पहले उस नाइट्रोजन को पौधे के तने में स्टोर कर लेती है, जिसका प्रयोग पौधा मार्च में बड ब्रेकिंग और पिंक स्टेज अवस्था में करता है। यह काम उन बागवानों को ज़रूर करना चाहिए जो पोस्ट हार्वेस्ट में किन्हीं कारणों की वजह से पौधे को खाद नहीं दे पाए हैं या नाइट्रोजन नहीं दे पाए हैं। ऐसे में बागवान साथियों, आप में से अधिकतर यह सोच रहे होंगे कि हमारे बगीचे की लगभग 90% पत्तियां तो ऑलरेडी झड़ चुकी है। लेकिन बागवान साथियों, बात यह है कि भले ही आपके बगीचे में टॉप पोर्शन में ही पत्तियां बची है, लेकिन यदि आप इन 10% पत्तियों पर भी इस समय यूरिया का छिड़काव करेंगे, फिर भी नाइट्रोजन का अवशोषण बची हुई पत्तियां कर लेगी और झड़ने से पहले इस नाइट्रोजन को पौधा अपने रिजर्व में स्टोर कर लेगा। इसलिए आप बेझिझक इस समय यह कार्य कर सकते हैं। इसके अलावा बागवान साथियों, यह पौधे के अंदर इस समय सैप फ्लो का अंतिम पड़ाव चल रहा होता है, इसलिए यह समय पौधे की बेंडिंग के लिए भी सबसे उपयुक्त समय होता है। इस समय शाखाओं में सैप फ्लो होने की वजह से बेंडिंग आसानी से हो जाती है और शाखाओं को टूटने का खतरा भी कम हो जाता है। इसके अलावा यदि आप न्यू प्लांटेशन की सोच रहे हैं तो यह समय ज़मीन की लेआउट और गड्ढे आदि बनाने के लिए भी बहुत ही उपयुक्त समय होता है। इस समय गड्ढे बनाने का फायदा यह होता है कि आजकल गड्ढे में भरपूर धूप पड़ेगी, जिससे मिट्टी का सोलराइजेशन होगा और मिट्टी की फंगस खत्म हो जाएगी। इसके अलावा आजकल बगीचे में गोबर आदि को भी स्प्रेड किया जा सकता है और जो बागवान बगीचे में तौलिया बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आजकल बहुत उपयुक्त समय है।
इसके अलावा यदि pruning की बात करें तो जो pruning सेब तुड़ान के बाद की जाती है उसका समय अब समाप्त हो चुका है और विंटर pruning के लिए अभी थोड़ा समय बाकी है। विंटर pruning में जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। पौधे को अब पूरी तरह से सुप्त अवस्था में जाने का इंतज़ार करें और उसके बाद ही pruning का काम शुरू करना चाहिए। बाकी अपडेट हम समय समय पर आपको देते रहेंगे, इसलिए यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाकर ऑल पर प्रेस करें। इससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलेगी। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय किसान, जय बागवान।